इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं अदानी वीलमार श्टॉक के बारे में इस श्टॉक में टेक्निकली देखेंगे तो बॉटाम आउट होते वे दिखा है और इस ट्रॉंगली डिमांड बरते वे दिख रहा है और दो ब्रेकिंग न्यूज भी ट्रेंड होते वे दि और कंटिनियूस ग्रो करते वे दिख रही है और दूसरा न्यूज ये ट्रेंड होते वे दिख रहा है जो कि डिसेंट आज की ही न्यूज है कि इंडोनेसिया ने जो पाम उइल के एक्सपोर्ट पे बैन लगाया था उसको हटाते वे दिखा है और शियोली टेक्निकली ये एक स्टोंग अप्टेंड में है जहां 620 का एक रेजिस्टेंस था वो एक माइनर रेजिस्टेंस को इस स्टोंग ने क्रोस किया अगिन ये स्टोंग 850-900 के टार्गेट के लिए तैयार होते वे दिख रहा है अगर अल्रेडी इंवेस्टेड है तो पोजिशन बनाए रखे अगर नहीं है तो शियोली से स्टोंग को इस प्राइस पे भी बाइंग किया जा सकता है चुकि टोटली ये निफ्टी के अपोजिट ट्रेन में ट्रेड करते वे दिख रही है जहां निफ्टी और बैंक निफ्टी में काफी गिरावट दिख रहा है बहुत जारा वोलेटि दिख रही है वहीं ये स्टोंग वन साइडेर अप्टेन में तो शियोली ये निफ्टी को परफॉर्म करने वाली है